हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम कर रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आ, वो आज पूरे दिन आपके बारे में ये शाम की छः बजे तक की जो है एनर्जी रहेगी, शाम के छः बजे तक, ठीक है। आप जहाँ भी हैं वहाँ पे आप अपना टाइमिंग देख लीजिएगा। इंडिया टाइमिंग के अनुसार से मैं बता रही हूँ कि छः बजे तक की ये रीडिंग होगी, मतलब सुबह से लेकर के छः बजे तक, ठीक है। छः बजे के बाद वाली रीडिंग बाद में होगी, ठीक है। तो सुबह से लेकर शाम छः बजे तक wo kya soch rahe the आपके बारे में, ये हम आज की अपनी ये रीडिंग देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं आपके बारे में आपके पार्टनर क्या सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस क्या थे, फीलिंग्स क्या थी, ठीक है। वो सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। डिवाइन हमें गाइड करें, फोकस कीजिए आप। ओके, डिवाइन हमें गाइड करें, डिवाइन हमें गाइड करें। Okay, okay, so eight of charisma, the emperor, page of intelligence, ace of strength, seven of charisma, okay, the hanged man, ace of intelligence, queen of intelligence, ten of strength. ये ज़्यादा है, मुझे सिर्फ एक ही चाहिए। फाइव ऑफ विजडम का कार्ड है। ओके, Hmm, bottom of the deck the fool की एनर्जी। ओके, सबसे पहले तो आपके जो पार्टनर हैं the fool, the magician and the high priestess. Okay, सब साथ में ही आए हैं सीक्वेंस वाइज। सो अगर मैं देखूँ तो आपके कार्ड्स काफ़ी क्लियर वे में दिख रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं ना, इन्होंने कहीं ना कहीं किसी की बातों में, किसी की झांसे में ये पर्सन ज़रूर आए हैं। आज ये जो पर्सन है उसी के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं कि किसी और की बातों के ऊपर इस पर्सन ने ट्रस्ट कर लिया, किसी और की बातों में ये पर्सन फंस गए, किसी और की बातों में ये पर्सन लपेटे में आ गए। तो मतलब कि क्या है, मतलब ऐसे कैसे है, मतलब एक होता है ना कि लाइफ में पूरी तरीके से स्टक हो जाती है लाइफ। तो ये जो लाइफ में स्टकनेस है ये क्यों है, ठीक है। मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर बहुत बिज़ी रहते हैं और आज भी पूरे दिन बहुत बिज़ी रहे, पूरा अपना जम के वर्क कर रहे थे। एक होता है ना कि पूरी डेडिकेशन के साथ सिर्फ और सिर्फ ऐसा दिखाना जैसे कि मैं काम पे हूँ, काम पे ध्यान दे रहा हूँ या दे रही हूँ, बाकी किसी चीज़ में मेरा ध्यान नहीं है। आपके पार्टनर अपने करियर के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं और इनको ऐसा लगता है कि अगर एक बार मैंने अपने आप को बना लिया, यानी कि एक बार मैं सक्सेसफुल हो गया या हो गई, अपने करियर में काफ़ी सक्सेसफुल हो जाने के बाद भी मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो, इसलिए आपके पार्टनर काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, अपने आप को बहुत तपा रहे हैं। और आज मैं देख रही हूँ कि ये पर्सन जब जब आपका ख्याल आ रहा था, जब जब आपके बारे में सोचने लग रहे थे, तब तब ये पर्सन अपने आप को बिज़ी कर रहे थे, तब तब ये पर्सन अपने आप को बिज़ी रखने की कोशिश में लग जा रहे थे कि नहीं ऐसे नहीं, ऐसे, ऐसे नहीं, ऐसे, ठीक है। तो वो एनर्जी दिख रही है मुझे। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपके पार्टनर को जो आपका प्यार है, है ना, वो आपका पार्ट आपके पार्टनर का प्यार आपको चाहिए होता है। आपके पार्टनर आपको जो एक होता है ना कि दिल से, दिल से कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करने के लिए पर्सन तैयार हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर के अंदर मुझे ऐसा लगता है जैसे कि लाइफ में है ना, चीज़ों के साथ, रिलेशनशिप के साथ थोड़ा सा बैलेंस आउट करना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए, ठीक। मुझे ऐसा फील होता है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में ऐसी भी एनर्जी है जहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर the hanged man की एनर्जी में है। The hanged man यानी कि आपके पार्टनर काफ़ी स्टक हो गए हैं, काफ़ी रुके रुके से हैं। और आज मैं देखूँ तो इस पर्सन को बहुत सोचने के बाद एक तरीके से क्लैरिटी भी आई है। आप दोनों के लाइफ में जो है कौन लोग इन्वॉल्व होते हैं ऐसे और कौन लोग आपकी चुगली करने के लिए आते हैं इनसे, इनको काफ़ी क्लियरली पता चल गया है। आपके पार्टनर के अंदर मैं देख पा रही हूँ कि इनके अंदर एक सोच समझ विकसित होते हुए दिख रही है और ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों एक दूसरे के बारे में बहुत डीपली सोचने लगे हो, बहुत डीपली सोचने लगे हो। ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोच करके या एक दूसरे को लेकर के काफ़ी सीरियस हो जाते हो और आपके पार्टनर में भी है वो सीरियसनेस, आपके पार्टनर के अंदर भी है। देखो, आपके पार्टनर चाहे जहाँ भी हैं, जो भी हैं, लेकिन इनका अभी फोकस ना मैं लव लाइफ से हट करके थोड़ा सा अपने प्रोफेशनल लाइफ पे देख पा रही हूँ। ठीक, ये पर्सन हालांकि बिज़ी तो है लेकिन कहीं ना कहीं आपके ऊपर इनका दिमाग आ ही जा रहा है, इनका ध्यान आ ही जा रहा है और ये पर्सन आपको सोशल मीडिया पे देखने की कोशिश कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे आपके पोस्ट या आपसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है ना आपको आ, आपको बता पाए, ठीक है, कि हाँ ये पर्सन ने आपका हाल चाल जानते रहे ये पर्सन, या आपके बारे में जानने की कोशिश हमेशा इनकी रही। मतलब ये पर्सन का टोटली दिख रहा है कि जो पर्सन है आपके बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं, आपके बारे में टोटली सोचते हुए दिख रहे हैं कि जैसे क्वीन ऑफ इंटेलिजेंस का कार्ड है, एकदम काफ़ी क्लियरली दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी प्यारी एनर्जी है, काफ़ी प्यारी सी खूबसूरत सी एनर्जी है। और मुझे ये भी दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा जो बैलेंस होता है वो बैलेंस बनता हुआ दिख रहा है, बैलेंस करती हुई एनर्जी दिख रही है मुझे यहाँ पे, बैलेंस होता हुआ दिख रहा है। और मुझे यहाँ पे ये भी फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर को जो आ, मैं देख पा रही हूँ कि आ, आपके पार्टनर को आपका जो एक आ, जो बदलता हुआ स्वरूप है, या कहें तो आपने जो कोल्ड बिहेवियर इनको दिखाना स्टार्ट कर दिया है, उसकी वजह से ये पर्सन आपको सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे आपको देखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रही है। सोशल मीडिया पे ये पर्सन आपको इसीलिए देख रहे हैं क्योंकि इनको लगने लगा है कि हाँ आ, मतलब इनको लगता है कि आपके लिए जो है ये पर्सन के दिल में या आपके लिए जो है इस पर्सन के दिल में इमोशंस, feeling सब कुछ है, ठीक है। सो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर चाहे कितना भी इग्नोर करें, कितना भी खुद को इग्नोर करें, कितनी भी खुद को, जैसे होता है ना कि इग्नोरेंस इंसान करता है लेकिन फिर भी ध्यान चला ही जाता है, तो आपके पार्टनर का ठीक वैसे ही हो रहा है कि आपके पार्टनर का ध्यान आपकी तरफ चला ही जा रहा है आपके कोल्ड बिहेवियर को देख करके।
कहीं ना कहीं इनके दिल दिमाग में ये भी चल रहा है कि वो अपने वर्क में बिज़ी होगी या अपने करियर में बिज़ी होगी या यहाँ वहाँ, मतलब कहीं भी बिज़ी हो सकती है या हो सकता है। इनके दिल में ये भी चल रहा है। लेकिन क्या होता है, ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं यहाँ पे अपने वर्क में बिज़ी हूँ और वो कहीं और बिज़ी है, मतलब कि किसी और के साथ बिज़ी है। ये भी है इनके दिल दिमाग में, क्योंकि इनको कन्फ्यूज़न होता है। कई बार होता है ना कि सामने वाले का बिहेवियर जब अचानक से बदल जाता है, जब वो हमें अटेंशन नहीं देता है, तो हमें भी डाउट होने लगता है कि अरे अचानक से ये कैसे बदल गया, है ना। तो आपके पार्टनर के अंदर वो मुझे दिख रहा है कि अचानक से आपके पार्टनर के अंदर मुझे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना अचानक से इनको लग रहा है कि क्या हो रहा है ये, मतलब कहीं मैं जो सोच रहा हूँ वो ना होकर के कहीं कुछ और तो नहीं है। तो कहीं ना कहीं इनको डाउट है कि क्या राइट है और क्या रॉन्ग है, ठीक। ये पर्सन के अंदर दिख रहा है ace of strength and ten of strength. आपके पार्टनर के अंदर बहुत, आपके पार्टनर के ऊपर मुझे जहाँ तक लगता है ना कि बहुत बर्डन है, बहुत बर्डन। मतलब एक होता है ना कि फैमिली भी इनको चलानी है, ऑफिस भी इनको देखना है, बिजनेस में ग्रोथ नहीं है वो उसका टेंशन, फैमिली में किसी को बीमारी हो गई उसका प्रॉब्लम, बहुत सारी कुछ चीज़ें जो हैं आपके पार्टनर आ, सोचते हुए दिख रहे हैं, बहुत सारी कुछ चीज़ें फेस करते हुए दिख रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो होता है बेहतर तरीके से होता है, लेकिन बेहतर तरीके से नहीं हो पा रहा है और यहाँ पे कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स आती हुई दिख रही हैं, मुझे इश्यूज़ आते हुए दिख रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक होता है ना कि आपके पार्टनर ने सब कुछ सौंप दिया है ईश्वर के सा-, सामने कि अब जो होगा सो देखा जाएगा, ईश्वर जो है सो वो करेंगे, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे ज़्यादा दिख रही है आपके पार्टनर के अंदर। मुझे ज़्यादा दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, काफ़ी फ्रस्ट्रेशन दिख रही है मुझे यहाँ पे। ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन अपनी जिम्मेवारियों को उठाते उठाते कहीं परेशान दिख रहे हैं, कहीं परेशानी में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर आपको जो कहते हैं ना कि आपको जो है कहीं ना कहीं देखते हैं कि आप इनके लाइफ में एक लाइफ चेंजर हो, एक ऐसे पर्सन हो जहाँ पे आप मतलब एक होता है ना कि आप जो है ना एक ऐसे ऐसे पर्सन हो जहाँ पे आ, किसी को भी कुछ भी अगर हो तो आप हील कर सकते हो, ठीक है। तो ये वाली एनर्जी दिख रही है आपके पार्टनर की, ठीक। आज पूरे दिन पूरे दिन सुबह से लेकर अभी छः बजे तक, ठीक है, छः बजे तक आपके पार्टनर ने ये जो है आपके लिए अपने दिल दिमाग में थॉट्स लेकर के आए हैं। तो चलिए देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो डिसीज़न को लेकर के क्या सोचते हुए दिख रहे हैं, डिसीज़न मेकिंग को लेकर के क्या सोचते हुए दिख रहे हैं, डिसीज़न क्या लेने वाले हैं आपके पार्टनर। फाइनली डिवाइन हमें गाइड करें।
Ten of wisdom, okay, four of intelligence, the fool, page of strength, okay, bottom of the deck, the empress, very nice. आपके पार्टनर, देखिए आपके पार्टनर आपके तरफ अट्रैक्ट तो हैं, नो डाउट अट्रैक्शन है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर के अंदर मैं देख पा रही हूँ जैसे कि आपके पार्टनर के अंदर जो एक होता है ना कि आपके पार्टनर के अंदर एक जो लाइफ में एक जो टेंशन फ्री होता है इंसान, वो टेंशन फ्री इंसान आपके रहना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, टेन ऑफ विजडम का कार्ड है कि यस आपके पार्टनर जो हैं, देखिए अभी फ़िलहाल अगर देखा जाए फ्यूचर को लेकर के तो ये पर्सन के अंदर थोड़ा सा मैं देख पा रही हूँ कि इस पर्सन के अंदर वो पेन दिख रहा है मुझे, वो फीलिंग्स दिख रही हैं जहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को ऐसा स्ट्रेस फील हो रहा है कि मतलब ये पर्सन क्या करे क्या ना करे, कैसे करे कैसे ना करे, क्योंकि इन इनके अंदर मैं देख पा रही हूँ कि इनका कहीं ना कहीं वो होता है ना कि हाँ लाइफ में मेरी प्रॉब्लम है, लाइफ में मेरे ये इशू है, लाइफ में मेरे वो इशू है, ऐसा है वैसा है, बहुत सारी चीज़ें आपके पार्टनर के अंदर मुझे नज़र आ रही हैं। ठीक है, मुझे ऐसा भी फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर को एक जो एक जो होता है ना कि हाँ टेंशन मुक्त होना और टेंशन मुक्त होकर के लाइफ को एकदम अच्छे तरीके से जीना, तो वो भी दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर का दिख रहा है कि ये पर्सन एक्शन तो लेंगे क्यों क्योंकि इनका है ओवर थिंकिंग है, बहुत ज़्यादा सोचेंगे ये पर्सन, बहुत ज़्यादा सोचेंगे, बहुत ज़्यादा सोच करके ये अपने रिश्ते को जो है ना कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस ये जो पर्सन है अपने रिश्ते को काफ़ी ज़्यादा सोचेंगे, समझेंगे और बहुत अच्छे तरीके से डील करेंगे। मुझे ऐसी भी एनर्जी दिख रही है जहाँ पे आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपको लेकर के एक होता है ना कि अपने अपने माइंड में माइंड गेम स्ट्रैटेजी वगैरह बनाते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, आपके पार्टनर का दिख रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर है वो फीलिंग्स, वो इमोशंस, हर तरीके की है इनकी एनर्जी, लेकिन ये पर्सन मैनेज नहीं कर पाते हैं। सो yes मुझे दिख रहा है कि फ्यूचर में दिख रहा है कि पर्सन अपनी healing को करेंगे, healing के ऊपर फोकस करेंगे, अपनी healing काफ़ी करेंगे। आपके लिए मैनिफेस्टेशन सबसे ज़्यादा ये पर्सन करने वाले हैं। <clears throat> सॉरी, आपके लिए ये पर्सन मैनिफेस्टेशन ज़्यादा करने वाले हैं। Just a minute, okay, so कभी कभी गला ख़राब हो जाता है। <laughs> सो, यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि यस the fool की एनर्जी है। यस आपके पार्टनर थोड़ा सा डिवाइन के ऊपर सब कुछ सरेंडर करके आपके इस आपके और इनके रिश्ते के बारे में ये पर्सन सोचेंगे, बहुत डीपली सोचेंगे, बहुत डीपली सोच करके इस रिश्ते को जो है ना डील करेंगे, ठीक है। सो ये वाली एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रही है, ठीक। ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। सो ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। और मैं आप सब के लिए ये भी कहूँगी कि अगर आप मुझसे tarot card reading लेना चाहते हैं, अगर आप मुझसे चाहते हैं कि मैं आपकी प्रिडिक्शन करूँ न्यूमरोलॉजी के थ्रू, यानी कि न्यूमरोलॉजी के थ्रू आप मुझसे कनेक्ट हो, यानी कि न्यूमरोलॉजी के थ्रू एकदम एक्यूरेट आपको आंसर चाहिए अपने लाइफ इवेंट्स का, लाइफ में क्या होगा, कब होगा, या लाइफ में आपके फ्यूचर को लेकर के आप थोड़ा परेशान रहते हो, कहीं मैंने ये बिज़नेस किया और ये बिज़नेस डूब गया, है ना, बिज़नेस कर रहे हो तो कौन से डेट पे ओपनिंग होनी चाहिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप प्रिडिक्शन करवाना चाहते हैं तो ज़रूर करवाइए, ठीक। बिज़नेस ओपनिंग करवाना चाहते हैं, कोई बिज़नेस को ओपन कर रहे हैं, उसका नेम क्या होना चाहिए, या आपके नेम में क्या गड़बड़ी है, आपके नेम एक आपका नेम बदल जाने से जो है ना, नेम के कुछ वर्ड्स बदल जाने से, नेम तो आपका वही रहेगा लेकिन उसमें कुछ वर्ड्स चेंज हो जाने से आपकी लाइफ में काफ़ी कुछ जो है उस पर पड़ेगा फ़ायदा, ठीक है। तो अगर आप करवाना चाहते हैं नेम करेक्शन, ठीक है, अगर आप जो है अपनी लाइफ का कोई इवेंट कर रहे हैं, जैसे लोग बहुत इवेंट प्लान करते हैं, काफ़ी इवेंट प्लानर होते हैं, सो अगर आप वो भी चाहते हैं कि आपका इवेंट उस दिन हो कि आपको सक्सेस मिले या आप जिसके लिए प्लान कर रहे हो उसको सक्सेस मिले, ठीक है, तो यस आप वो भी करवा सकते हैं। साथ ही साथ देखो न्यूमरोलॉजी में बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि एस्ट्रोलॉजी होती है वैसे ही न्यूमरोलॉजी भी होती है, उससे भी हम बहुत कुछ जान सकते हैं, आपकी हेल्थ इशूज़, हेल्थ क्यों ख़राब हो रही है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, आपको मनी कब मिलेगी, आपको जायदाद कब मिलेगी, या कहें तो आपके लाइफ में आपकी गवर्नमेंट जॉब कब होगी, आप अपने गोल के प्रति कब तक पहुंच जाओगे, ठीक है, तो वो भी जो है आपको बताया जाता है, ठीक। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप न्यूमरोलॉजी के थ्रू जान सकते हैं, अपने लाइफ इवेंट्स के बारे में, लाइफ में क्या-क्या मिलने वाला है, हर एक चीज़, हर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगी आपकी रीडिंग में। तो अगर आप चाहते हैं जाना तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। और छोटा सा रिव्यू, अगर आप इस रिंग के बारे में जानते हैं तो आप ज़रूर इस रिंग को बुक कीजिए, ठीक है। अगर नहीं जानते तो मुझे बताना पड़ेगा आपको अगली वीडियो में, <laughs> जो कि मैं आपको बताऊंगी इस रिंग के बारे में, ठीक है। छोटा सा रिव्यू मैं, छोटा सा मैं आपको दे देती हूँ उसका रिंग का कि क्या है ये रिंग। देखो ये रिंग सिल्वर में बनी होती है, ठीक है। ये जेंट्स की रिंग है जो कि मोटी है और लेडीज़ की रिंग पतली होती है। जस्ट मैंने पहनी हुई है, ये लेडीज़ की रिंग है। और इस रिंग में आप अपनी लव लाइफ, बिजनेस के लिए, हैप्पीनेस के लिए, हेल्थ के लिए, मनी के लिए, जॉब के लिए, करियर के लिए, अपने मदर फादर के लिए, या फिर कहें तो लाइफ में जितनी प्रॉब्लम्स हैं अगर आप उसका सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप इस रिंग को ले सकते हैं। जैसे कि आपका हस्बैंड दूर चला गया है, आपको छोड़ के किसी और के पास चला गया है, आपकी वाइफ है अपने मायके में बैठी हुई है, कितनी भी कितनी भी कोशिश कर लो वापस नहीं आ रही है, या आपके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, जैसे कि बिजनेस डूब रहा है, बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रही है, बिजनेस में एकदम लॉस ही लॉस, लॉस ही लॉस जा रहा है, तो आप तो पहले सबसे पहले प्रिडिक्शन लो न्यूमरोलॉजी के थ्रू, ठीक है, क्योंकि ये लॉस क्यों हो रहा है मुझे और रिकवरी कब होगा, अगर आपने किसी को पैसे दिए हैं तो वो पैसा कब मिलेगा आपको, है ना, मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा, वो सारी चीज़ें आप जान सकते हो, ठीक, बहुत ही आ, आ, कम समय में आप जान सकते हो, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं इस रिंग के बारे में या न्यूमरोलॉजी के थ्रू आप अपने जीवन का प्रिडिक्शन करवाना चाहते हो तो ज़रूर करवाइए, ठीक है। <clears throat> क्योंकि मानना ये है, मेरा मानना तो ये है कि अगर हमें जीवन के आगे के बारे में अगर कुछ पता चल जाए और हम उसकी तैयारी पहले से ही रखें तो और क्या बात है। अगर कोई मुसीबत हमारे सामने आने वाली है तो पहले से हम प्रिपेयर रहेंगे ना कि हाँ हमें कौन सा अस्त्र शस्त्र इस्तेमाल करना है, ठीक है, क्या हमें जो है रेमेडी करनी चाहिए उस उस प्रॉब्लम से निपटने के लिए, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसके लिए क्या रेमेडी करनी चाहिए। जैसे कि लव मैरिज करना चाहते हैं लेकिन लव मैरिज नहीं हो रही है तो क्या हम रेमेडी करें कि जो है लव मैरिज हो। तो पहले मैं आपके पूरी तरीके से प्रिडिक्शन निकालूंगी, उसके थ्रू मैं जा कर के तब जो है मैं आप लोगों के लिए रेमेडी दूंगी, ठीक है, कि आपकी लव मैरिज हो। अगर आपके मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है तो कैसे प्रॉब्लम चल रही है, क्यों प्रॉब्लम चल रही है और उसकी रेमेडी क्या हो सकती है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी, ठीक। <clears throat> बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बताऊंगी, ठीक है, आपके जो है न्यूमरोलॉजी में, ठीक है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर करवाइए बुकिंग और अपॉइंटमेंट बुक करवाइए। और ये रिंग को भी अगर आप बुक करना चाहते हैं तो करवाइए, ज़रूर करवाइए, क्योंकि ये रिंग को मैंने बहुत लोगों को दिया है। ये रिंग मेरी आउट ऑफ कंट्री भी जाती है, मैं इंडिया में हूँ और इंडिया के बाहर कनाडा, मैक्सिको, जो है लंदन, बहुत ये रिंग जाता है मेरा, ठीक है। तो अगर आप ये रिंग को लेना चाहते हैं तो ज़रूर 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 बुकिंग करवाइए। अगर आप करवाना चाहते हैं, दुनिया के किसी कोने में आप बैठे हो आपको मिल जाएगा ये रिंग, ठीक। तो अगर आप करवाना चाहते हैं तो बुकिंग करवा लीजिए। इस रिंग को बनाने में कम से कम पंद्रह दिन का टाइम देना होगा आपको, क्लियर कट में बात करूंगी, पंद्रह दिन का टाइम देना होगा आपको, तब जाके ये रिंग बनेगी। पंद्रह दिन के पहले कहोगे कि दीदी दो दिन में बना के दे दो, नहीं दे सकती मैं, ठीक है, क्योंकि इस रिंग को बनाने में बहुत मेहनत लगती है और मेहनत करूंगी तभी तो इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं आपको दो दिन में रिंग बना के दे दूँ कि लो, है ना, जैसे ये रिंग बनी हुई है, मैंने कहा कि लो तुम्हें जल्दी है ना, लो, है ना, ये रिंग पहनोगे कोई फ़ायदा ही नहीं करेगा, तो फिर ऐसी रिंग पहन के क्या फ़ायदा, है ना। इस रिंग को बनाने में पंद्रह दिन का समय देना पड़ेगा आपको। पंद्रह दिन अगर आप पेशेंस रख सकते हो, दे सकते हो, तो ही मैं इस रिंग को बनाऊंगी, वरना मैं मना कर देती हूँ कि साफ-साफ कि नहीं, मैं नहीं बना सकती, क्योंकि रिंग इतनी इफ़ेक्टिव ही है। पंद्रह दिन का टाइम मुझे लगता है, क्यों क्यों लगता है मुझे टाइम, इतना टाइम लगता है क्या कि मैं आपकी जो प्रॉब्लम्स है उसका उसका सॉल्यूशन निकाल सकूँ। मैं आपको दवा दूँ तो उसका रिज़ल्ट आपको मिलना चाहिए। अगर मैं आपसे पैसे ले लूँ और दवा कुछ ऐसी लिख दूँ कि हाँ मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, ये ठीक हो ना हो, मुझे उससे क्या मतलब, ऐसा काम करके मुझे क्या मिलेगा, है ना। तो वही है कि आपके लिए जो इफ़ेक्टिव होगा वही मैं आपको दूंगी, बेकार की चीज़ें क्यों दूँ, है ना। तो अगर आप चाहते हैं तो आप ज़रूर बुकिंग करवाइए इस रिंग की, क्योंकि ये रिंग काफ़ी इफ़ेक्टिव है। आप जब इसे पहनेंगे आपको खुद अच्छा लगेगा पहन करके, ठीक है। सो यस, ये है आज की कुछ इन्फॉर्मेशन। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.